एक बार फिर सावन का महीना शुरू हो चुका है। हाल ही में अधिक मास खत्म हुआ है। 20 अगस्त 2023 को सावन महीने के विनायक चतुर्थी मनाई जाएगी। हिंदू धर्म में चतुर्थी तिथि भगवान गणेश को समर्पित मानी जाती है। चतुर्थी के दिन भगवान गणेश की पूजा करना काफी लाभ देता है। इससे गणेश जी प्रसन्न होते हैं। इस बार विनायक चतुर्थी पांच शुभ योगों में मनाई जाने वाली है। शुभ संयोग में पूजा पाठ और शुभ कार्य करना बहुत फल देने वाला है। गणेश जी आपके सार कष्ट दूर कर देंगे। साथ ही घर में सुख समृद्धि का प्रवेश होगा। विनायक चतुर्थी शुभ मुहूर्त हिंदू पंचांग के अनुसार सावन मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि 19 अगस्त 2023 की रात दस दशमलव एक नौ मिनट से शुरू हो रही है, जो कि 21 अगस्त की मध्यरात्रि बारह दशमलव दो एक पर समाप्त होगी। विनायक चतुर्थी के दिन पूजा का शुभ मुहूर्त 20 अगस्त की सुबह ग्यारह दशमलव दो छह से दोपहर एक दशमलव पाँच आठ तक रहेगा। बनेंगे पांच शुभ योग। इस साल सावन के महीने में अधिक मास पड़ने से इसका महत्व और भी अधिक बढ़ गया है। इसके चलते सावन में दो विनायक चतुर्थी पड़ रही है। पहली विनायक चतुर्थी मनाई जा चुकी है। अब 20 अगस्त को सावन की दूसरी विनायक चतुर्थी है। इस दिन पांच शुभ योग बन रहे हैं। इन शुभ योगों के चलते व्रत करने वालों और पूजा पाठ करने वालों को कई गुना फल मिलने वाला है। साथ ही इस दिन किए गए शुभ कार्य सफल होंगे। विनायक चतुर्थी के दिन सर्वार्थ सिद्धि, अमृत सिद्धि, रवि योग, शुभ योग और साध्य योग बन रहे हैं। सर्वार्थ सिद्धि योग 20 अगस्त 2023 सुबह छह बज के इक्कीस मिनट से 21 अगस्त 2023 सुबह चार दशमलव दो दो रवि योग 20 अगस्त 2023 सुबह छह दशमलव दो एक से 21 अगस्त 2023 सुबह चार दशमलव दो दो अमृत सिद्धि योग 20 अगस्त 2023 सुबह छह दशमलव दो एक से 21 अगस्त 2023 सुबह चार दशमलव दो दो साध्य योग 19 अगस्त 2023 रात नौ दशमलव एक नौ से 20 अगस्त 2023 सुबह नौ दशमलव पाँच नौ शुभ योग 20 अगस्त 2023 सुबह नौ दशमलव पाँच नौ से 21 अगस्त 2023 रात दस दशमलव दो एक इस मंत्र का करें जाप। विनायक चतुर्थी के दिन एक शक्तिशाली मंत्र का जरूर जाप करना चाहिए। इससे भगवान गणेश की अपार कृपा प्राप्त होती है।